जाए श्री राशी दोस्तों स्वागत है आपका हमेरे यूटुब चैनल में लक्षिम जोतिशा धात्विंग में मैं हूँ अचारे संध्याज अकसेना और आज हम बात कर रहे हैं अपनी अगली राशी वर्षव राशी के बारे में वर्षव राशी आपका दिन कैसा रहेगा वो हिर माँ बाताने जा रहे हूं तो वर्षव राशी वालो स्वास की मालू में आपका दिन बहुत जैतने रहेगा अ subtitles की बात करूँगी तो आपको अपने स्वास ध्यान रखना चाहिए खाने ध्यान रखे या आपको थोड़ा सा हाइपरटेंशन बीपी के प्रब्लम हो जाए उसका आपको ध्यान रखना है ख्याली पुलाव मत बनाईएगा जो सार्थक चीजे हैं उसे भी ध्यान दीजेगा और आप कोशिश करेंगे कि आप अपने परिवार की बातों पे खरा उतरें परिवार की जिम्यदारी को उठानी कोशिश करेंगे आपको अच पैसा भी काफी मिलेगा हो सथा कहीं से आपका पैसा जो फसा हो काफी समय से वो भी आपको मिल जाए आपको परशानियां दूर होंगी परिवार के साथ आपकी इस सिती बहुत अची बनने वाली है जो चीज आपने सोची थी वो आपको नसीब भी हो जाएगी घर में किसी बात को लेके थोड़ा बहुत कलिश हो सकता है मन मुटाब हो सकता है और कोई ऐसा विक्ति जिसको आप बहुत पसंद करते हों जिसको अपर भरुसा करते हैं जिस पे आप यकिन रखते हैं थोड़ा उससे भी आपका जगड़ा हो सकता है आपकी राशी वाले जो हैं वर्शिव राशी वाले आपको यह सबदने की जुर्थ है कि आज आपको तालमेल बना के चलना है बना आपको बहुत नुकसान हो जाएगा इसलिए अपने ले भी वक्त नहीं का लिए और चीजों को इग्नोर कीजिए जीवन साथी को लेकर आप थोड़ से जिन्तित रह सकते हैं और समाज में आप थोड़ा सा हो सकता है आपकी से गयाट टोगदर फंक्शनल पार्टी में जाएं कुल मिला के कहूंगी कि स्वास के लिए तो दिन अच्छा नहीं है लेकिन धन संपती के मामन बाद अच्छा है क्योंकि आपको अग्यात इस तरुतों से पैसा मिलने की संभावरान देख रही है परिबार के साथ भी आपका अच्छा रहेगा शुबंक आपका जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है आठ और रंग है काला और नीरा आपको क्या करना है यदि आप चाहते हैं आपके रिलेश्चिप बहुत अच्छी हो और आपका दिन आचा निकले तो आपको चंदन का पारफ्यूम लगाना चाहिए चंदन का पारफ्यूम लगने से आपको फाइदा होगा और भगोल शिप को चंदन गिसके तिलक रगाए है इससे भी आपको फाइदा होगा उमीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगाए तो लाइक कीजिएगा, शेर कीजिएगा ब्रशे ब्रशी हो लो, कोई समझ से हो तो वाटसप कीजिएगा, थैंक यू